बहराइच का रहुआ मंसूर गांव, रामगोपाल मिश्रा इसी गांव का रहने वाला था और गांव जो है वो आक्रोश में एक तरफ है तो दूसरी तरफ वो लोग कह रहे हैं कि हमको कानून पर विश्वास है, इसलिए इंतजार कर रहे हैं कि एक्शन लिया जाएगा, अपराधियों को पकड़ा जाएगा, उनको सजा दिलाई जाएगी। नहीं तो 90% इस गांव में हिंदू आबादी है और सिर्फ 5% विशेष समुदाय के लोग रहते हैं। मतलब आप समझ सकते हैं आक्रोश बोल रहा है उनका, लेकिन दूसरी तरफ लोग कानून पर विश्वास करने वाले हैं क्योंकि ऐसे समुदाय से आते हैं जिस समुदाय के लोग हाथ में तलवार या हथियार उठाने से पहले सोचते हैं कि पुलिस को फोन करें, बताएं, जानकारी दें, क्योंकि कानून अपना काम करता है। ऐसी देखिए गांव के बहुत सारे लोग हैं इसी गांव के, और उनसे हम बात करेंगे और थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे कि ये लोग क्या चाहते हैं। क्या नाम है आपका?
सुमित मिश्रा नाम है हमारा।
इसी गांव के रहने वाले हैं?
जी, इसी गांव के रहने वाले।
इन्हीं के परिवार से जुड़े हुए हैं क्या?
जी नहीं, हमारा घर सामने है, हम उनके रिलेटिव रिश्तेदार हैं।
रिश्तेदार हैं। ये बताइए कि इतनी बड़ी घटना हुई है, अब एक तो आक्रोश है जो कल दिखा भी, अब आप लोग क्या चाह रहे हैं, आप लोग किस तरीके से इस पूरे मामले का निपटारा चाहते हैं?
जी। हम कानून व्यवस्था पर विश्वास रखते हैं और उसी का उसी के सहारे हम सब कुछ करना चाहते हैं।
हम्म हम्म।
और हम उनके परिवार के लिए बहुत काफ़ी दुखी हैं और हम चाहते हैं इनके साथ न्याय हो। जी।
आप लोग भी थे उस जब यात्रा निकल रही थी तो?
जी, हम तो नहीं थे, लेकिन हम घर पर थे। हमारे पास शाम छः बजे फ़ोन आया कि गोपाल को किसी ने गोली मार दी है, वो ख़त्म हो गए। हम सीधे बहराइच डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पहुँचे। तब हम जी, हमारा काफ़ी लगाव था गोपाल से।
आपका लगाव था गोपाल से? कभी इस तरह की चीजों में पहले भी वो गया है, यात्राओं में, धरना प्रदर्शन?
जी, कभी नहीं नहीं, कभी कभी ऐसा ऐसा कभी उसके साथ नहीं हुआ, ना कभी वो इस तरह से गया था, ना कभी वो कोई दंगा या उत्पात मचाने वाला लड़का नहीं था।
हम्म
वो बहुत शरीफ लड़का था।
हम्म
और यहाँ पर हमारे यहाँ मंदिर के पास भागवत हो रही थी, उसमें वो कैटरिंग में काम करता था, तो भंडारे के लिए प्रसाद वगैरह की व्यवस्था उसने ही करवाई थी और बनाने बनाने के बाद में वो गया था यहाँ से।
जी। और भी गांव के बहुत सारे लोग हैं, जरा उनसे भी बात करते हैं। नमस्ते जी, क्या नाम है आपका?
जी नमस्ते। माधवदीन मिश्रा।
मिश्रा जी, एक 22 साल का बच्चा इस गांव का वो खत्म हो गया, एक घटना घटी, जो भी था उस दिन वो तो जांच का विषय है, लेकिन अब आप लोगों के मन में क्या है?
जी जी। जी। अब तो ये चाहते हैं कि भाई जो दोषी हैं उनको सज़ा मिलनी चाहिए और शांति बनी रहे। जी।
कल जिस तरीके से बवाल हुआ उसके बाद ऐसा लगा कि शायद शांति बनी रहे, ये बहुत इसकी गुंजाइश कम दिखाई दे रही थी।
भाई मौके पर वहाँ पुलिस नहीं थी और एक आधा घंटा एक घंटे तक लोग मांग करते रहे कि इस गोली लगी इसको पहुँचाया जाए बहराइच, तो शासन के द्वारा कोई व्यवस्था वहाँ पर नहीं की गई। बैटरी वाले रिक्शे से लेकर 500 मीटर उससे लेकर फिर मोटरसाइकिल पर बिठाला, जहाँ तक ना पुलिस की कोई व्यवस्था तहसील मुख्यालय से ना पुलिस के द्वारा कोई उसको ले जाने के लिए कोई व्यवस्था नहीं थी। फिर चिकित्सालय में भी गांव के तमाम लोग जब सूचना मिली तो कोई पूछने वाला नहीं था। जब धरना प्रदर्शन हुआ तब कहीं सुनवाई हुई।
जी, आप लोग भी थे उस यात्रा में?
नहीं, हम यात्रा में तो नहीं थे, लेकिन यहाँ से सूचना आई कि गोली लग गई है तो हम लोग बहराइच मुख्यालय पहुँचे।
हम्म। कितने लोग इस गांव के उस यात्रा में शामिल होंगे?
अरे एक मूर्ति गई थी, दस पचास लोग, सौ लोग। हाँ हाँ।
सौ लोगों में। आप भी इसी गांव के रहने वाले हैं?
जी जी जी।
आपका क्या नाम है?
प्रमोद कुमार।
प्रमोद जी।
जी जी।
प्रमोद जी, कल बहुत बवाल हुआ, कहा यह गया कि भाई देखिए कैसे जो हिंदू समुदाय के जो लोग हैं वो भी किस तरीके से आगजनी कर रहे हैं, सड़क पर गाड़ियां जल रही हैं, दुकानों में, घरों में आग लगाई जा रही है, बड़ा तनावपूर्ण स्थिति हो गई थी। अभी हालात कैसे हैं और आप लोग क्या चाह रहे हैं?
हम लोग चाह रहे हैं कि व्यवस्था शांतिपूर्ण बनी रहे। जो गोपाल के साथ हुआ है वो दूसरे के साथ न हो। जो आरोपी हैं उनके के साथ बहुत कार्रवाई होनी चाहिए, सख्त कार्रवाई होनी चाहिए कि वो पकड़े जाएं। अभी तक उनके पास कोई कार्रवाई नहीं हुई है, पकड़े नहीं गए हैं।
क्या लग रहा है ये घटना क्यों घटी होगी?
ये घटना महाराजगंज बाजार की है। मूर्ति का जुलूस जब निकला तो अब्दुल हमीद के घर से पत्थर रोड़ा मारा गया, तो एक मूर्ति का हाथ टूट गया। जब टूट गया तो इधर के लोगों ने उस घर की तरफ मुंह किया, बढ़ा, तो जब वो बढ़ा तो उधर से जो गोपाल आगे था तो आगे बढ़ा, तब उधर से गोपाल की तरफ से फायरिंग हो गई, उनकी तरफ से, अब्दुल हमीद की तरफ फायरिंग हो गई।
जी, एक चीज मुझे मुझे थोड़ा ये समझाइए, ये तो पूरी जो कहानी है ये सब लोगों के सामने है, मुझे थोड़ा सा ये समझाएं आप कि पत्थरबाजी होना या कोई यात्रा निकल रही है उसमें दूसरे समुदाय के लोग आपत्ति जताना, इस तरह की चीजें क्यों हो रही हैं?
हाँ हाँ जी जी जी। अब ये कई बार उस बाजार में जब जब निकली है तो ऐसा हुआ है।
हम्म, अच्छा,
हाँ, वहाँ मुसलमानों का ही मतलब विशेष है, समुदाय का है।
उनके घर में उनके घर में एक एक ट्राली कम से कम अद्धड़ ईटा उनके घर में पहले से जमा था, वो प्लानिंग थे। जैसे ही मूर्तियाँ निकलेंगी हम लोग तुरंत तोड़फोड़ शुरू कर देंगे। जैसे ही मूर्तियाँ निकली हैं तुरंत उन्होंने तोड़फोड़ शुरू कर दी है।
पहले से ईंट उन्होंने रखा हुआ था,
हाँ, ईंट उनके घर में रखी थी, असलहे थे उनके घर में, उससे उस लड़के को दाग दिया, मार दिया।
तो ये आप लोगों ने देखा था या गांव की किसी ने देखा था कि घर में ईंट के टुकड़े पड़े हुए हैं? या
जब जैसे जैसे ऊपर से चल रहे हैं, औरतें चला रही हैं, लड़के चला रहे हैं, पचासों लोग ईंटा चला रहे हैं, तो अगर ईंटा ऊपर नहीं तो किसी के छत पर रोड।
महिलाएं भी ईंट चला रही थी?
हाँ, सब चला रही थी टोटल,
मतलब महिला और पुरुष दोनों, युवक सब शामिल थे उसमें।
सब टोटल, सब शामिल है।
आप थे उस यात्रा में?
हम वो ज़्यादातर में वहाँ तक जहाँ तक सौ था वहाँ तक थे, सौ गया तहसील तक।
जहां तक जी, मतलब ये पहले तो यात्रा शुरू हुई थी, यात्रा वहां तक मस्जिद तक पहुंची थी, उसके बाद हत्या हुई ना, तो शब्द तो उसके बाद गया। आप कहाँ तक थे?
हम वहाँ तक नहीं थे, भैया रहे।
आपने तो थोड़ा सा लोग इसलिए भी हिचकिचा रहे हैं ये बोलने से कि हम यात्रा में थे, क्योंकि सबको लग रहा है कि कहीं उनसे पूछताछ ना हो, उनसे कोई इंक्वायरी ना हो, इसलिए इसको समझा जा सकता है। कानूनी एक अलग पहलू है। आपका क्या नाम है?
हमारा नाम पुंडरीक मिश्रा है।
आपके क्या लगते थे ये जिनकी मौत हुई है?
ये हमारे पड़ोसी लगते थे, साथ में रहते थे, बात करते थे।
हम्म।
जी।
उस दिन जब यहाँ से गए तो बात हुई थी?
हाँ, उस दिन बात हुई थी, शंकर जी का भंडारा था, उसमें बहुत बढ़िया छोला बना के गए थे, सब लोगों ने खाया था, सेवन भी किया था और लास्ट उनके हाथ का बना था, वो कैटरिंग में काम करते थे और उनका घर आप देख ही रहे हैं कैसा है।
हम्म। अच्छा, अभी आप लोग क्या चाहते हैं कि एक तो देखिए कल इतना बवाल हुआ कि ये हो गया कि भाई दूसरे दूसरी तरफ से भी लोग जो है बहुत नुकसान कर रहे हैं, तो कई लोगों ने कहा कि ये गलत है, है ना, लेकिन कुछ लोग ये भी मान रहे हैं कि ये आक्रोश है और आक्रोश लोगों ने दिखाया है, लेकिन कानून को अपना काम करने देना चाहिए।
इंसाफ चाहते जी।
आप लोग क्या करना करना चाहते हैं?
किसी व्यक्ति विशेष या किसी अदर समुदाय का नुकसान करना सफलता नहीं है। ये नुकसान ना होके वो हमारी जो दोषी हो उनको सज़ा मिले और जो सरकार कर रही है वो सही कर रही है और क्षेत्र के विधायक हैं वो हमारे समर्थन में हैं, वो अपना काम कर रहे हैं और हम लोग सरकार से प्रेजेंट टाइम पे भी खुश हैं। और ऐसे तो वहाँ पे जो थाना हरदी के जो चार सिपाही और डबल स्टार एसआई थे, वो उनकी नाकामयाबी दिखी वहाँ पे। जब ये सब हुआ तो उनके कंट्रोल में था, वो कंट्रोल कर सकते थे, बट उन्होंने कंट्रोल नहीं किया, जिसकी वजह से ये हादसा हुआ।
आपका क्या नाम है?
हम हम यहाँ नहीं रहते।
हम्म? यहाँ नहीं रहते हैं? कहाँ से आए हैं?
महाशिष महाशिष है।
नाम तो बताइए, नाम क्या?
अशोक अशोक।
अशोक।
हम्म।
वहां पे सब ठीक है?
हम्म।
मासी में तो कोई तनाव नहीं है? हाँ? ये ये थे साथ में, ये क्या नाम है आपका?
विष्णु मिश्रा।
आप थे यात्रा में साथ में?
हाँ थे यात्रा में।
अच्छा, ऐसा क्या हो गया कि हिंदू जा रहा है तो उसके ऊपर पत्थर फेंक देंगे या उनकी मूर्ति तोड़ देंगे? ऐसा विवाद क्यों हुआ हो गया और क्या हो गया?
क्योंकि वो जो मुसलमान अब्दुल हामिद है वो वहाँ का जितने भी मुसलमान हैं उनका लीडर है।
अब्दुल हामिद वहां के मुसलमानों का लीडर है।
लीडर है। कोई भी कार्यक्रम कोई भी पथराव या किसी दंगा करना है या कुछ भी करना है तो अब्दुल हमीद को सबसे पहले जानकारी होती है कि यहाँ पे ऐसे ऐसे करना है।
हम्म।
हम लोग जब यात्रा में गए तो जैसे हम हमारे धार्मिक कार्यक्रम है तो हम गाना गाने गाने ज़रूर बजाएंगे।
हम्म।
अब आप जैसे आप भी शोभा यात्रा निकालते हैं बारह वफार निकालते हैं तो हम तो कुछ नहीं कहते। हम आपकी टिप्पणी जैसे भी गाने बजाएं हम कोई टिप्पणी नहीं करते। आपने हमारे गाने पर टिप्पणी क्यों की? हमारी।
तो कुल मिलाकर अभी तक जिन लोगों से बात हुई है, अब्दुल हामिद जिसे मुख्य आरोपी माना जा रहा है, वही बताया जा रहा है कि वो उस इलाके में, यानी कि महाराजगंज बाजार का जो इलाका है जहां पर मुस्लिम की बड़ी आबादी है, इस वक्त वहां के मुसलमान आपको नजर नहीं आएंगे क्योंकि या तो वो घर में पीछे की तरफ छुपे हुए हैं या घर पे ताला लटकाकर वो चले गए हैं, कहीं दूसरी जगह चले गए हैं। अब्दुल हमीद सबसे बड़ा आरोपी है जिसने, अगर ये साजिश थी तो उसमें वो शामिल था, ये लोगों का आरोप है, लोग कह रहे हैं, और उसी की वजह से ये पूरी घटना घटी है, उसी की वजह से पत्थरबाजी हुई, उसी की वजह से रामगोपाल मिश्रा की हत्या भी की गई। लोगों का मानना है। अभी प्रशासन की तरफ से जांच की जा रही है, जल्द ही, क्योंकि योगी खुद निगरानी कर रहे हैं, तो जल्द ही इस पूरे मामले का सच निकलकर सामने आ जाएगा।